हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हमारे कंप्यूटर बुक का फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है इवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर। आप सभी लोगों ने देखा होगा कि आजकल हम बहुत सारे कैलकुलेशंस करने के लिए कभी-कभी कैलकुलेटर या कंप्यूटर जैसी डिवाइसेस का इस्तेमाल करते हैं, है ना। पर पुराने समय में ऐसा नहीं था। पुराने समय में लोगों के पास ना ही कंप्यूटर्स थे ना ही कैलकुलेटर्स थे, तो वो किस तरह से कैलकुलेशन करते थे? पुराने समय में या प्राचीन समय में कहें तो वो लोग स्टोन्स, फिंगर्स, बोन्स ऐसी चीज़ें यूज़ करते थे कैलकुलेशन करने के लिए, और ज़्यादातर लोग सिर्फ एडिशन या सब्ट्रैक्शन ही कर पाते थे। ठीक है, तो इस चीज़ को, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए धीरे धीरे ह्यूमन बीइंग ने ब्रेन, अपने ब्रेन का यूज़ किया और इन वेरियस इन्वेंशंस करे जिसके थ्रू वो कैलकुलेशंस को और इजी और और परफेक्ट बना सके। ठीक है, तो जब उन्होंने स्टोन यूज़ करना चालू किया था, जो हमारे एंसेस्टर्स थे या प्राचीन युग में जो भी मनुष्य थे, उन्होंने जब स्टोन्स यूज़ करना स्टार्ट किया था, उन्होंने कभी ये नहीं सोचा था कि एक दिन ये कैलकुलेशन के लिए जो वो स्टोन यूज़ कर रहे हैं वो एक दिन एक ऐसी डिवाइस के लीड करेंगे जो कि हर काम करने में सक्षम होगी। So today we are using computers. All of you know what are computers? Yes, computers are widely used for various work. बहुत सारे काम हम आसानी से कम समय में आराम से कर सकते हैं, पर उसकी भी एक बैकग्राउंड हिस्ट्री है कि कैसे आज जो हम कंप्यूटर यूज कर रहे हैं वो आज आ, हमारे सामने आया है। सबसे पहले चाइनीज या फिर सबसे पहले जो इन्वेंटेड मशीन थी, कैलकुलेटिंग डिवाइस जो यूज हुई थी, जो इन्वेंट हुई थी, वो थी एबेकस, स्टोन्स के बाद में। ठीक है, और फिर डिजिटल काउंटिंग मशीन्स, अलग अलग डिवाइसेस इन्वेंट हुई। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे एबेकस के बारे में। Abacus is also known as the mechanical calculating device. ये क्या है? Mechanical calculating device and it is use to perform addition and subtraction. माने सब्ट्रैक्शन और एडिशन परफॉर्म करने के लिए इसका इन्वेंशन हुआ था। किसने इन्वेंशन किया था? चाइनीज एजुकेशनिस्ट ने, और वो 500 बीसी से अभी तक यूज में है। आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे बच्चों को एडिशन सब्ट्रैक्शन सिखाने के लिए एबेकस का यूज किया जाता है। अब abacus is made up of wooden frame. ये एक लकड़ी के फ्रेम से बना हुआ है जिसमें रॉड्स फिटेड है। ठीक है, और हर रॉड में एक सर्टेन नंबर ऑफ बीड्स यानी कि मोती पिरोए हुए होते हैं। और ये दो भागों में डिवाइडेड होता है। एक का नाम होता है हेवन, हेवन यानी कि स्वर्ग, और एक का नाम होता है अर्थ। जो ऊपर वाला पार्ट होता है वो हेवन होता है और सेकेंड नीचे वाला पार्ट होता है वो अर्थ होता है। तो जब हम मोती इधर से उधर स्लाइड करते हैं तो हम एडिशन या सब्ट्रैक्शन जैसे कैलकुलेशंस इजीली कर पाते हैं।
उसके बाद नेपियर्स बोन्स करके एक डिवाइस इन्वेंट हुई थी। नेपियर्स बोन्स किसने इन्वेंट की थी? जॉन नेपियर, जो कि स्कॉटलैंड में थे, उन्होंने उस टाइम पे ये कैलकुलेटिंग डिवाइस इन्वेंट करी थी। कब? 1617 में। 1617 ईयर में उन्होंने ये कैलकुलेटिंग डिवाइस इन्वेंट करी थी। ये बेटर कैलकुलेटिंग डिवाइस थी एबेकस के कंपैरिजन में, और इसका नाम क्या था? नेपियर बोन्स। तो Napier bone used bone rods, bone की रॉड्स यूज करी थी काउंटिंग पर्पस के लिए, where some number is printed on this rod. तो कुछ नंबर्स प्रिंटेड थे वो उन रॉड्स पे, and these rods from which one uh, can do addition, subtraction, multiplication, division easily. तो ये जो रॉड्स थी इनके थ्रू और इनके ऊपर जो नंबर्स प्रिंटेड थे उनके थ्रू एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन आसानी से किए जा सकते थे। Okay, you can see the picture also. ये जॉन नेपियर है और इन्होंने ये नेपियर्स बोन्स बनाई थी। इंटरनेट पे भी या गूगल पे आप जाके सर्च कर सकते हैं तो नेपियर्स बोन्स की क्लियर पिक्चर आपको विजिबल हो जाएगी। It is manually operated. Manually operated का मतलब है कि ये इंसानों द्वारा ही ऑपरेट किया जाता था एडिशन, सब्ट्रैक्शन या मल्टीप्लिकेशन करने के लिए। Napier for calculation of products and quotients of numbers. Okay, तो जॉन नेपियर कैलकुलेशन करने के लिए यानी जॉन नेपियर प्रोडक्ट्स और क्वोशंट्स निकालने के लिए इसको मैनुअली ऑपरेट करते थे और कोई भी इसको यूज करता था तो वो मैनुअली ही ऑपरेट होता था। नेक्स्ट है हमारा पास्कल्स कैलकुलेटर। इसके बाद और एडवांसमेंट हुआ और कुछ नई जो भी खामियाँ थी नेपियर्स बोन्स में उनको सॉल्व करने के लिए पास्कल ने एक नया डिवाइस, कैलकुलेटिंग डिवाइस इन्वेंट करी। कब इन्वेंट करी? 1642 में। ब्लेज पास्कल नाम के, क्या नाम है? ब्लेज पास्कल फ्रेंच साइंटिस्ट थे, फ्रांस से थे। उन्होंने एक मशीन बनाई जिसका नाम है Pascal's calculator and this was the first mechanical calculator. क्या है? फर्स्ट मैकेनिकल कैलकुलेटर। जो कैलकुलेटर हम यूज करते हैं उसमें से जो फर्स्ट मैकेनिकल कैलकुलेटर था वो क्या था? Pascal's calculator, which represents the position of digits with the help of gears in its you have. आप लोगों ने लर्न किया होगा मैथमेटिक्स में प्ले पोजीशन या place value, tens, ones, hundreds etcetera. तो वो पोजीशन सबसे पहले ब्लेज पास्कल ने अपने पास्कल कैलकुलेटर में प्रेजेंट की थी। उसके बाद आता है Leibniz calculator. It in the year 1671 a German mathematician, Germany के जो मैथमेटिशियन थे गॉटफ्रेड लिबनिस, उन्होंने पास्कल कैलकुलेटर को थोड़ा सा मॉडिफाई किया, उसमें जो भी खामियाँ थी वो हटाई और फिर उन्होंने एक मशीन डेवलप करी जो सा, बहुत सारे कैलकुलेशंस कर सकती थी। किस पे बेस्ड? मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन पे भी बेस्ड कैलकुलेशंस परफॉर्म कर सकती थी। तो that is Leibniz calculator. You can see the picture of Leibniz calculator. It is similar, ये सिमिलर है पास्कलाइन पास्कल्स कैलकुलेटर से, बट थोड़ा सा उसमें एडवांसमेंट है।
फिर थोड़े सालों बाद जब धीरे धीरे और इसमें डिस्कवरी या इन्वेंशंस होते गए तो एक एनालिटिकल इंजन बनाया गया। एनालिटिकल इंजन 1833 में एक साइंटिस्ट जो इंग्लैंड के थे, चार्ल्स बैबेज नाम था इनका। चार्ल्स बैबेज ये बहुत इंपॉर्टेंट नाम है and you should always remember that. तो चार्ल्स बैबेज ने ये मशीन इन्वेंट करी थी एंड इसका नाम उन्होंने रखा था analytical engine. It was considered the first mechanical calculator, यानी कि फर्स्ट मैकेनिकल कैलकुलेटर था। And the machine consist of four components. Four components थे इसमें, यानी चार पार्ट्स थे। पहला था the mill, the store, the reader and the printer. The mill was the calculating unit in this engine. Calculating unit जैसे हमारे प्रेजेंट कंप्यूटर में जो सीपीयू होता है उसमें सारे प्रोसेस होते हैं, सारे परफॉर्मेंस होते हैं, वैसे ही मिल का काम था, सारे कैलकुलेशंस और सब कुछ काम मिल में होता था। और स्टोर एक मेमोरी की तरह था, रीडर आपका इनपुट डिवाइस और प्रिंटर आपका आउटपुट डिवाइस। तो ये प्रेजेंट कंप्यूटर से बहुत रिलेट करता था। It included such feature which is used in today's computer language. जो आज के कंप्यूटर लैंग्वेज में जो फीचर्स यूज होते हैं वो सारे फीचर्स इस डिवाइस में थे। For this great invention of computer, Sir Charles Babbage is known as the father of computer. तो आपसे कभी भी पूछा जाए कि who is the father of computer, तो आप क्या बताएँगे? Sir Charles Babbage. तो आप देख सकते हैं एनालिटिकल इंजन की पिक्चर और ये है चार्ल्स बैबेज। ओके, फिर उन्होंने और इन्वेंशन के बाद नए और डिवाइसेस इन्वेंट करी लाइक डिफरेंस इंजन, और डिफरेंस इंजन के एडवांसमेंट के बाद धीरे धीरे करके हम आज के प्रेजेंट डे कंप्यूटर्स पे आ पाए। अब हम लर्न करेंगे जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स। तो जैसे जैसे एडवांसमेंट होते गए तो कंप्यूटर्स के डिवाइस में वेरियस चेंजेस आते गए, ठीक है। As a time was the device of more suitable and reliable machine was needed which could perform our work more quickly. तो जैसे जैसे और रिलायबल मशीन चाहिए हमको और, और हमारा काम जो जल्दी कर सके ऐसी मशीन चाहिए थे, तो धीरे धीरे इन्वेंशंस के थ्रू ऐसी मशीन हमारे सामने आई। During this time in the year 1946, 1946 में first successful electronic computer, first successful electronic computer जो बना था वो था ENIAC. Okay, ENIAC was developed and it was the starting point of current generation of computer. तो इसको जो फर्स्ट कंप्यूटर, जो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था जिसको मैनुअली ऑपरेट करने की जरूरत नहीं पड़ती थी, वो था ईनियक। और उसी के थ्रू आज हमारे पास जो लैपटॉप है, कंप्यूटर है, वहाँ तक हम पहुँच पाए। There are totally five computer generations known till date. तो फाइव जनरेशन है कंप्यूटर की। फर्स्ट जनरेशन के बारे में हम पढ़ते हैं। तो फर्स्ट जनरेशन कहाँ से थी? 1940 से लेकर 1958 तक फर्स्ट जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स थी।
ENIAC was the world's first successful electronic computer which was developed by two scientists. दो साइंटिस्ट ने इसको डेवलप किया था, JP Eckert and J W Mauchly. यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, एल वाई आएगा, M A U C H L Y. Okay, तो जेपी एकर्ट और J W Mauchly in nineteen, in year 1946। तो 1946 में ENIAC का डेवलपमेंट हुआ था and it was the beginning of first generation computer. Okay, first generation computer का बिगनिंग था। The full form of ENIAC, ENIAC का फुल फॉर्म क्या था? Electronic numerical integrator and calculator. तो ये ENIAC का फुल फॉर्म क्या है? Electronic numerical integrator and computer और calculator it should be. ENIAC was a very huge and big computer and its weight was 30 tons. मतलब इतना बड़ा कंप्यूटर था ये कि इसका वेट 30 टन्स था। It could store only limited और स्मॉल अमाउंट ऑफ इंफॉर्मेशन, बहुत कम और limited amount of information store कर सकता था। And initially in the first generation computer concept of vacuum tubes, vacuum tubes use किए जाते थे। तो वैक्यूम ट्यूब्स एक इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स हैं, electronic device we can say component है जिसकी एफिशिएंसी, वर्क एफिशिएंसी बहुत कम है। So it could not work properly and required large cooling system, क्योंकि ये बहुत बड़ा था, बहुत लार्ज साइज में था, तो ये बहुत सारी हीट, अ, प्रोड्यूस करता था। उसको कूल करने के लिए बहुत सारे इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ती थी और उसकी एफिशिएंसी भी ज़्यादा अच्छी नहीं थी। फिर धीरे-धीरे करके सेकेंड जनरेशन पे आए। सेकेंड जनरेशन कंप्यूटर्स 1959 से लेकर 1963 तक रहे। As the development moved further, second generation computers knocked the door. In this generation, transistors were used. तो वैक्यूम ट्यूब्स की जगह ट्रांजिस्टर यूज हुए थे और ट्रांजिस्टर भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स थे। A transistor is such much smaller in size, मतलब वैक्यूम ट्यूब्स के कंपैरिजन में ट्रांजिस्टर्स बहुत छोटे थे। As the size of the electrons component decrease, the vacuum tube to transistors, the size of the computers also decrease. माने ENIAC बहुत बड़ा डिवाइस था। जैसे जैसे वैक्यूम ट्यूब को हटा के हमने ट्रांजिस्टर्स यूज करना चालू किया तो कंप्यूटर्स का साइज भी डिक्रीज होने लग गया और उसको कूलिंग करने के लिए भी कंपोनेंट्स की ज्यादा जरूरत नहीं पड़ी। फिर आते हैं हमारे थर्ड जनरेशन कंप्यूटर। तो थर्ड जनरेशन कंप्यूटर 1964 से 1970 तक है। थर्ड जनरेशन कंप्यूटर में और छोटे डिवाइस यूज होने लगे, दैट इज इंटीग्रेटेड सर्किट्स और आईसी जिसको बोलते हैं, was used in electronic computers, uh, component for computers. The development of IC gave birth to new field of microelectronics. ये माइक्रोइलेक्ट्रॉनिक्स की फील्ड को एडवांसमेंट दिया इन्होंने। The main advantage of IC is not only its small size, ये सिर्फ स्मॉल साइज नहीं है, ये सुपीरियर परफॉर्मेंस और रिलायबिलिटी भी था। जैसे प्रीवियस सर्किट्स में जो रिलायबिलिटी नहीं मिलती जिसके ऊपर हम भरोसा कर सकें और परफॉर्मेंस भी सुपीरियर नहीं था, पर आईसी ऐसी चीज थी जो स्मॉल भी थी साइज में और जिसके ऊपर हम पूरी तरह भरोसा कर सकते थे। And it was first developed by T S Kilby. तो सबसे पहले फर्स्ट किसने डेवलप किया था इसको? टी एस किल्बी ने। This generation of computers has a huge storage capacity and huge calculating device. मतलब बहुत ज्यादा स्टोरेज कैपेसिटी थी और कैलकुलेटिंग स्पीड भी उसकी बहुत ज्यादा अच्छी थी। ठीक है, फिर आता है ये इंटीग्रेटेड चिप का एक, you can see a picture is there. The first microprocessor Intel's 4004 was designed for the business com calculator. This is a fact. Okay. आप फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर में आते हैं तो फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर 1971 से प्रेजेंट एरा तक है and this is the generation where we are working today. The computers which we see around us belong to fourth generation. जो कंप्यूटर्स हम आसपास, हमारे आसपास देखते हैं वो फोर्थ जनरेशन कंप्यूटर्स हैं और microprocessor is the main concept behind the generation of computer, this generation of computer. The microprocessor is a single chip LSI circuit and which is used in a computer for any arithmetic or logical functions to be performed in a program. कोई सा भी अरिथमेटिकल और लॉजिकल फंक्शंस को परफॉर्म करने के लिए LSI circuit या माइक्रोप्रोसेसर सिंगल चिप यूज होती है। In the fourth generation computer, the size of computer became very small and it performs fast and efficiently. तो परफॉर्मेंस ऑल्सो फास्ट और एफिशिएंट हो गई। देखो स्मॉल कंप्यूटर्स और ये है LSI, you can see. Tablets use करते हैं हम, लैपटॉप्स यूज करते हैं, पाम टॉप यूज करते हैं, that are fourth generation computer. फिर आया प्रेजेंट एंड बियॉन्ड। अभी जो जनरेशन चल रही है और आगे जो जनरेशन आने वाली है वो होती है हमारी fifth generation. This generation is based on artificial intelligence. Artificial intelligence AI पर बेस्ड है। A new technology that make computers think like humans. मतलब कंप्यूटर्स ह्यूमंस की तरह सोच सकते हैं, ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप हो रही है। This generation is still in development. The goal is to develop devices which respond to the natural language input and are capable of learning and self-organization. तो जैसे नेचुरल इनपुट आप गूगल टूल्स में अ, देखते हैं कि हम जो भी बोलते हैं वो टाइप हो सकता है, तो ऐसे टाइप की टेक्नोलॉजी इसमें डेवलप हो रही है धीरे धीरे, जो हमारी नेचुरल लैंग्वेज को अंडरस्टैंड कर सकते हैं और अपने आप ही सेल्फ ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। These are some application such as robotics that are being used today. तो रोबोटिक्स आजकल जो बहुत यूज में चल रहा है वो होते हैं robotics. Okay, now we have some robo fact also.
Automated transportation will become common in the future. This means driverless car. Driverless car, now you might have seen various advertisements have been coming of driverless car and are also possible with artificial intelligence. So his, his students, we have a quick review of our chapter given in our book. You just go through that. मतलब इसको आपको रीड करना है, आपको पता चलेगा जो जो हमने इस चैप्टर में पढ़ा है। एक एक्टिविटी है जिसमें आपको इनका ईयर्स लिखना है कि फर्स्ट जनरेशन कौन से ईयर से कौन से ईयर तक थी, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ कब से कब तक थी और फिफ्थ भी, ठीक है, ये आप खुद करेंगे। अब हम एक्सरसाइजेस पे आते हैं। टिक द करेक्ट आंसर में which device was invented by Chinese to calculate large numbers? तो चाइनीज ने क्या डेवलप किया था? Abacus. Who invented analytical engine? Analytical engine किसने डेवलप किया था? चार्ल्स बेबेज ने। फिर फर्स्ट जनरेशन कंप्यूटर टेक्नोलॉजी कौन सी टेक्नोलॉजी यूज करते थे? That is vacuum tube. And what is the full form of IC? IC का फुल फॉर्म क्या था? Integrated circuits. और इसमें जो फिल इन द ब्लैंक्स हैं, क्वेश्चन आंसर्स हैं और फुल फॉर्म है, वो आपको पीडीएफ फॉर्मेट में नोट्स में मिल जाएँगे। ओके स्टूडेंट्स, बाय। आपका जो चैप्टर यहाँ पे खत्म होता है। सो फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।